121 लोगों की मौत के बाद फरार चल रहे सूरजपाल बाबा उर्फ भोले बाबा की पहली प्रतिक्रिया मीडिया में सामने आई है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप। Hathras कांड के बाद से फरार चल रहे भोले बाबा ने अब आकर मीडिया में बयान दिया है और बयान देते हुए उस ढोंगी बाबा ने ये बात कही है कि 2 जुलाई के घटना के बाद से मन बहुत व्यथित है, ईश्वर इस दुख की घड़ी से उबरने की सबको शक्ति दे। इसके अलावा भोले बाबा ने कहा है कि मुझे विश्वास है, शासन प्रशासन पर पूरी भरोसा है, आप लोग भी भरोसा रखें, उम्मीद रखें, जो भी उपद्रवी है उसको बख्शा नहीं जाएगा। यानी सूरजपाल बाबा और भोले बाबा ने जो बयान दिया है, जो मीडिया में आकर पहली प्रतिक्रिया दी है, उसका सीधा मतलब ये निकाला जा रहा है कि Hathras के कांड में यानी Hathras में जो घटना हुआ वो एक घटना नहीं थी बल्कि एक साजिश थी। इसके अलावा आपको बता दें कि सूरजपाल जो है वो अपने बयान में कहते हैं कि हमने अपने वकील डॉक्टर एपी सिंह के माध्यम से कमेटी के महापुरुषों से ये प्रार्थना की है कि दिवंगत आत्माओं के परिजनों एवं इलाजरत घायलों के साथ जीवन पर्यंत तन मन और धन से खड़ा रहने का आग्रह किया है, जिसको सभी ने माना भी है और सभी जिम्मेदारी को निभा भी रहे हैं। सभी महामान का सहारा न छोड़े, वर्तमान समय में वही माध्यम है। सभी को सदमति और सद्बुद्धि प्राप्त होने की इच्छा रखते हैं। नारायण साकार हरि की संपूर्ण ब्रह्मांड में सदा सदा के लिए जय जयकार। आपको बता दें कि Hathras में बीते मंगलवार को हुए भगदड़ में 121 लोगों की जान चली गई थी। पुलिस प्रवचनकर्ता Baba Surajpal के सेवादारों और सत्संग के आयोजकों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कर जांच पड़ताल चल रही है। छह लोग पहले ही पकड़े जा चुके हैं। अभी तक मुख्य आरोपी देव प्रकाश मधुकर जो फरार था, उसे शुक्रवार शाम को गिरफ्तार किया गया है। बता दें कि देव प्रकाश मधुकर ये Hathras कार्यक्रम का मुख्य आयोजक था। इसके साथ ही वो बाबा का खास आदमी भी है। हादसे के बाद बाबा ने उसी से फोन पर काफी देर तक बात की थी। न्यूज एजेंसी के मुताबिक भगदड़ की घटना के बाद से देव प्रकाश मधुकर घर नहीं लौटा था। उसके परिवार के सदस्य भी लापता हैं। मधुकर के बारे में कहा जाता है कि वो एक समय जूनियर इंजीनियर था, लेकिन बाद में Baba Surajpal का बड़ा भक्त बन गया। देव प्रकाश मधुकर का घर सिकंदरा राऊ इलाके के दामादपुरा की नई कॉलोनी में है। Hathras कांड की जांच के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने एक एसआईटी का गठन किया है, जिसने इस मामले में अब तक 90 लोगों के बयान दर्ज किए हैं। ये जानकारी खुद एसआईटी में शामिल आगरा जोन के अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक अनुपम कुलश्रेष्ठ ने शुक्रवार को दी है। और इस पूरे मामले को लेकर जो बाबा हैं, जिनको लोग ढोंगी बाबा भी कह रहे हैं, पाखंडी भी कह रहे हैं, उनकी प्रतिक्रिया सामने आई है। और इस पूरे घटना के बाद, पूरे मामले के बाद पहली बार उन्होंने इस पूरे मामले पर रिएक्शन दिया है और प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने कहा है कि ये जो पूरी घटना हुई है उससे मन बहुत व्यथित है, बहुत बुरा लगा है, दुखित घटना है ये। मुझे उम्मीद है, शासन प्रशासन पर भरोसा है कि जो भी इस पूरे मामले का आरोपी है या फिर जो भी आ, साजिश करता है उसको बख्शा नहीं जाएगा, उसको आ, वो जो दोषी है उसको अपने दोष की सजा मिलेगी ही। बाकी आप इस पूरे मामले को लेकर क्या कुछ कहना चाहेंगे, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। फिलहाल वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में। धन्यवाद।